हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके फ़ोन में Whatsapp Open Nahi Ho Raha Hai, यानी आपका व्हाट्सएप चालू नहीं हो रहा, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करना है आइए जानते हैं। इसके लिए मैं आपको तीन या चार तरीके बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहला तरीका है, आप अपने फ़ोन का नेट चेक करिए। हो सकता है कि आपका नेट बंद हो या हो सकता है कि आपका नेट सही तरीके से काम नहीं कर रहा होगा, तो आपको ये चीज़ें चेक करनी है। दूसरी चीज़ है, आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर को ओपन करिए और यहाँ पे आपको सर्च करना है व्हाट्सएप। व्हाट्सएप को सर्च कर लीजिए। तो मैं व्हाट्सएप सर्च करता हूँ, आप भी सर्च कर लीजिए। यहाँ पे आप चेक करिए कोई नया अपडेट तो नहीं आया है। अगर कोई नया अपडेट आपको देखने को मिल रहा है तो अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लीजिए और आपका व्हाट्सएप चलने लग जाएगा। अगली चीज़ है, यहाँ पे आप थोड़ा सा इंतज़ार कर सकते हैं। हो सकता है कि अभी व्हाट्सएप का सर्वर डाउन हो, पर ऐसा बिल्कुल कभी-कभी होता है, ना के बराबर, यानी साल में एक या दो बार बस। अगली चीज़ है, आप जाइए फ़ोन की सेटिंग्स में, अपने फ़ोन में सेटिंग्स खोलिए। ये रहा सेटिंग्स, इसे ओपन करना है। नीचे की तरफ आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे ऐप्स, देख सकते हैं यहाँ पे ऐप्स वाला ऑप्शन है, इस पर टच करो। आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन जिसका नाम होगा व्हाट्सएप। तो यहाँ पे आपको व्हाट्सएप मिल जाएगा। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके देख लीजिए, ढूंढ लीजिए। तो ये रहा व्हाट्सएप, मैं इस पर टच करता हूँ। टच करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे फोर्स स्टॉप, इस पर टच करो, ओके करो। यहाँ पे आपको मिलेगा परमिशन, सारी परमिशन अलाउ कर दीजिए, कोई आपकी बंद नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन मोबाइल डेटा या डेटा यूजेज, इस पर टच करें। आपको बैकग्राउंड अलाउ करना है, यानी डेटा इसका चालू करना है, इसका डेटा बंद नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आपको मिलेगा स्टोरेज, स्टोरेज वाले ऑप्शन पे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे क्लियर कैशे। ध्यान रखिएगा क्लियर डाटा मत करिएगा, अगर आप क्लियर डाटा करते हो तो आपकी आईडी डिलीट हो जाएगी। तो क्लियर कैशे कर दीजिए और ओके कर दीजिए और आपका व्हाट्सएप चलने लग जाएगा। इन सारे तरीकों को आप ट्राई करें, एक ना एक तरीका आपके फ़ोन में ज़रूर काम करेगा। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।